नमस्कार, मैं हूं एस्ट्रो वास्तु एक्सपर्ट Savvy Singh. आपके राशिफल के साथ आज हम फिर से हाजिर हैं। आज हम बात कर रहे हैं 17 अक्टूबर 2024 गुरुवार का दिन, थर्सडे का दिन क्या कुछ खास लेकर आ रहा है सभी राशि वालों के लिए, वो तो हम जानेंगे ही, लेकिन उससे पहले हर वो व्यक्ति जो आज के दिन अपना जन्मदिन सेलिब्रेट कर रहा है, wish you all a very very happy birthday. हम आशा करते हैं कि आपका जन्मदिन आपके लिए बहुत सारी खुशियां, बहुत सारी तरक्कियों के रास्ते जो हैं वो खोलेगा और इन्हीं तरक्कियों को आपके लिए और ज़्यादा कारगर बना लेने के लिए और ज़्यादा बेनिफिशियल बनाने के लिए कौन सी एक बर्थडे टिप है जो आपको ज़रूर आज के दिन करनी चाहिए उपाय के तौर पे। 17 नंबर की जब हम बात करते हैं तो यानी कि मूलांक 8 की एनर्जी, यानी कि शनिदेव की एनर्जी से आप लोग अपने इस साल में प्रभावित हैं। आपका पर्सनल ईयर जो बनता है वो भी शनि का अंक बनता है और इसी के साथ अगर हम 2024 के स्पेसिफिक ईयर की बात करें तो वो भी अंक 8 बनता है, यानी कि ट्रिपल एट की एनर्जी से आप लोग अपने इस साल की एनर्जीज में स्पेसिफिकली प्रभावित हो रहे हैं। तो कौन सी एक खास रेमेडी है जो आपको ज़रूर करनी चाहिए ताकि आपकी लाइफ में फाइनेंशियल ऑब्स्टिकल्स जो हैं वो भी खत्म हो, फाइनेंसेस की अबंडेंस जो है वो आपको लाइफ में मिले और इसी के साथ अगर आपके कार्यों में बार-बार चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ता है, ऑब्स्टिकल्स या परेशानियों का सामना आपको करना पड़ता है, तो ये सभी दिक्कतें जो हैं वो आपकी लाइफ से दूर हो जाएं। आज के दिन आपको काले गुलाब जामुन जो होते हैं वो आपको कुछ अपने सामर्थ्य के अनुसार आप जो भी दे सकते हैं धन दक्षिणा, उसके साथ आपको किसी भी धर्म स्थान पे या फिर किसी भी वृद्ध आश्रम में यानी कि ओल्ड एज होम में आपको ये डोनेट करने चाहिए। इस प्रकार से अगर आप इस रेमेडी को करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा लाभ जो है वो आपको अपनी लाइफ में ज़रूर प्राप्त होगा। इसी के साथ हम आपके लिए हमेशा एक स्पेशल प्रॉब्लम का एक स्पेशल सोल्यूशन जो है वो लेकर आते हैं, यानी कि अगर आपके जीवन में किसी समस्या के चलते आप अक्सर परेशान रहते हैं तो क्या उसका समाधान होने वाला है, किस रेमेडी को करके आप उस प्रॉब्लम से बाहर निकल सकते हैं, उन चुनौतियों का सामना कर सकते हैं, आज हम आपको ये बताने वाले हैं। आज स्पेसिफिकली हम बताने वाले हैं कि अगर बार-बार आपका पैसा जो है वो फंस जाता है, यानी कि आपने किसी के साथ काम किया, वो टाइम से आपकी पेमेंट नहीं देता है, बार-बार आपको लगता है कि चाहे आप पार्टनरशिप में काम करें या सोलो आप काम करें, सोल प्रोप्राइटरशिप में काम करें, आपका पैसा जो है वो कहीं ना कहीं फंस जाता है, उसमें रुकावट आती है, मनी का फ्लो जो है वो सही नहीं रहता है। तो इस तरीके की प्रॉब्लम्स अगर आप बार-बार फेस करते हैं तो ऐसे में कौन सी एक रेमेडी है जो आपको ज़रूर करनी चाहिए ताकि फाइनेंशियल ब्लॉकेजेस जो हैं वो दूर हो जाएं, तो हम आज आपको ये भी बताने वाले हैं। उससे पहले सभी राशियों का हाल जान लेते हैं कि मेष से मीन राशि क्या कुछ खास रहने वाला है 17 अक्टूबर के लिए आपके लिए। सबसे पहले मेष राशि की बात करते हैं, एरीज की बात करते हैं। किसी को भी आज के दिन कोई भी ऐसा झूठा वादा मत कीजिएगा जहां आपको लगता है कि आप सामने वाले के साथ you know you are playing tricks और आप उसको, अम, उसके विश्वास का आप गलत मिसयूज़ करने का प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये दिक्कतें जो हैं वो आपके लिए आगे जाके फ्यूचर में काफ़ी ज़्यादा बढ़ा सकता है। तो ऐसे मिसलीडिंग प्रोमिसेस किसी के साथ भी आज के दिन करने से आपको बचना चाहिए।
सिर्फ धन के बारे में ही अगर आप सोच रहे हैं और अपने रिश्तों को आप दाव पे लगा रहे हैं तो लॉन्ग रन में आपके लिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें जो हैं इससे उत्पन्न हो सकती हैं। तो अपनी पर्सनल, प्रोफेशनल, फाइनेंशियल लाइफ तीनों चीज़ों को एक तरीके से बैलेंस मेंटेन करने का उसमें प्रयास करेंगे तो आपकी लाइफ में ज़्यादा सफलता जो है वो आपको प्राप्त होगी। और आज के दिन स्पेसिफिकली मनी माइंडेड होकर अपने पर्सनल रिलेशनशिप्स जो हैं उनको किसी भी प्रकार से ठेस ना पहुंचाएं। शुभ अंक की बात करें आज के दिन आपके लिए तो वो रहने वाला है अंक दो। शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा सफ़ेद यानी कि व्हाइट कलर। वृष राशि की बात करते हैं, टॉरस की बात करते हैं। आज के दिन अगर कहीं पार्टी में आप जा रहे हैं या कहीं भी ऐसी मीटिंग में आप जा रहे हैं तो centre of attention, centre of attraction जो है वो आप बने रहने वाले हैं। तो उस लिहाज से आपके लिए आज का दिन जो है वो काफ़ी अच्छा नजर आता है। नौकरी पेशे में अगर हैं तो सफलता मिलने के योग शुभ नजर आते हैं। आज के दिन कोई न्यू इनकम अपॉर्चुनिटीज आय के वृद्धि के स्रोत जो है आपके लिए वो खुलते हुए नजर आते हैं। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा एक, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा क्रीम कलर। मिथुन राशि की बात करते हैं, जेमिनाई की बात करते हैं। बाहरी संबंधों के माध्यम से आज के दिन आपको कुछ ना कुछ आर्थिक लाभ जो है वो होता हुआ नजर आता है, यानी कि कोई फ्रेश कोलैबोरेशंस, कोई फ्रेश फ्रेंडशिप्स आपको कुछ अच्छा लाभ देती हुई आज के दिन नजर आती हैं। कार्य में परिवर्तन संभव है। अगर आप प्लान कर रहे थे जॉब चेंज करने का या कुछ नया स्टार्ट करने का तो एक अच्छा पॉजिटिव शिफ्ट जो है वो आपकी प्रोफेशनल लाइफ में मिलता हुआ नजर आ रहा है। नया मकान अगर आप खरीदने का प्रयास कर रहे थे या फिर अगर आप सोच रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं, तो इन सभी चीज़ों के लिए आज का दिन काफ़ी ज़्यादा शुभ नजर आता है। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा पाँच, शुभ रंग की बात करें वो तो रहेगा तो वो रहेगा लाल कलर यानी कि रेड कलर। कर्क राशि की बात करते हैं, कैंसेरियंस की बात करते हैं। आज के दिन थोड़ा सा मानसिक तनाव अगर बहुत टाइम से चल रहा था, मेंटल स्ट्रेस के घेरे में आप बहुत टाइम से थे, तो आज के दिन वो जो मानसिक तनाव है वो खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। नया कार्य शुरू अगर आप करना चाहते थे तो उसके शुभ संकेत प्राप्त होते हैं। तरक्की के लिए नए रास्ते जो हैं वो खुलते हुए नजर आते हैं। न्यू अपॉर्चुनिटीज आपको मिलती हुई नजर आ रही है। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा तीन, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा सैफरन यानी कि नारंगी कलर। सिंह राशि की बात करते हैं, लियो की बात करते हैं। मित्रों का अच्छा सहयोग जो है वो आपको आज के दिन मिलता हुआ नजर आ रहा है। अचानक धन प्राप्ति के शुभ योग बनते हुए आप सभी के लिए नजर आ रहे हैं आज के दिन। जरूरी कार्य अगर कोई शुरू किया था तो उसको कंप्लीट अगर आप नहीं कर पा रहे थे, बार बार उसमें ऑब्स्टिकल्स अड़चने आ रही थी, तो वो सभी अड़चने जो है वो दूर होंगे और आपका ये जो कार्य है वो पूर्ण होते हुए नजर आता है। तो सफलता आपको अच्छी प्राप्त हो सकती है इसके द्वारा भी। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा चार, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा गहरा हरा यानी कि डार्क ग्रीन कलर। कन्या राशि की बात करते हैं, वर्गो की बात करते हैं। सरकारी विभाग से आज के दिन आपको काफ़ी अच्छा फायदा मिलता हुआ नजर आता है। उच्च पद पे बैठे हुए अधिकारी आपके लिए काफ़ी अच्छा लाभ जो है वो आपको दे सकते हैं।
यात्रा पे अगर जाने की सोच रहे थे तो आपके लिए काफ़ी अच्छा शुभ संकेत जो है वो मिलता हुआ नज़र आता है और यात्रा पे अगर ऑलरेडी जा रहे हैं तो काफ़ी ज़्यादा फ्रूटफुल आपके लिए जो यात्रा है वो हो सकती है। पारिवारिक सहयोग से रुके हुए कार्य जो आपके चल रहे थे बहुत लंबे समय से, कुछ होल्ड अप था कोई काम, वो पूरा हो सकता है आपकी फैमिली की सपोर्ट और उनकी सहयोग के कारण। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा सात, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा आसमानी यानी कि स्काई ब्लू कलर। तुला राशि की बात करते हैं, लिब्रा की बात करते हैं। अनजान व्यक्ति से आज के दिन थोड़ा सा ज़्यादा सावधान रहने का आपको प्रयास करना चाहिए। हो सकता है कि आपको वो किसी अपनी चिकनी बातों में या फिर you know कोई ऐसी चीज़ आपको बोले जिससे आप एक तरीके से उनकी तरफ अट्रैक्ट हो जाएं, आकर्षित हो जाएं और इसी आकर्षण के चलते वो आपकी किसी वीकनेस का, आपकी किसी कमज़ोरी का फ़ायदा उठाए। तो इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखने का आपको आज के दिन प्रयास करना चाहिए। आपका व्यापार आज के दिन खूब तरक्की करता हुआ नजर आता है, उसके अच्छे आपको काफ़ी न्यू अपॉर्चुनिटीज़ अपने बिजनेस को एक्सपैंड और ग्रो करने की नज़र आ रही हैं मिलती हुई। भाग्य के अगर हम बात करें तो आज के दिन आपके भाग्योदय के अच्छे शुभ योग जो हैं वो नज़र आते हैं और आज के दिन काफ़ी अच्छी सफलता प्राप्त करते हुए नजर आते हैं। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा छः, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा केसरिया यानी कि ऑरेंज कलर। वृश्चिक राशि की बात करते हैं, स्कॉर्पियो की बात करते हैं। शुभता की शुरुआत हो चुकी है, यानी कि आपकी लाइफ में अच्छे अपॉर्चुनिटीज़, अच्छे चेंजेस जो हैं वो होती हुई नज़र आ रही हैं। आपकी मैनिफेस्टेशंस जो हैं वो पूरी होती हुई अब नज़र आ रही हैं। मित्रों का अच्छा सहयोग आपको मिलने वाला है अब अपनी लाइफ में। जीवन साथी के साथ आपके जो रिलेशनशिप्स हैं वो बेहतर होते हुए नजर आते हैं। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा पाँच, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा मस्टर्ड कलर। धनु राशि की बात करते हैं, सैजिटेरियस की बात करते हैं। परिवार के साथ अगर आप कहीं ट्रैवल करने का सोच रहे थे तो उस लिहाज से आज का दिन आपके लिए शुभ नज़र आता है। ऐसा करना आपके लिए लाभदायक रहेगा। आपके जो क्लोज फ्रेंड्स हैं या आपके जो क्लोज रिलेटिव्स हैं उनसे आपको काफ़ी अच्छा लाभ मिलता हुआ नज़र आता है आज के दिन। संतान की प्लानिंग अगर आप कर रहे हैं, आप अगर आप मैरिड हैं और आप एक चाइल्ड के लिए प्लान कर रहे हैं तो उस लिहाज से अच्छा शुभ योग जो है वो फॉर्म हो रहे हैं। और अगर आप कोई गुड न्यूज़ का वेट कर रहे थे इस डिपार्टमेंट से रिलेटेड तो एक गुड न्यूज़ भी जो है, शुभ समाचार भी जो है आपको संतान से रिलेटेड वो भी आज के दिन हो सकता है कि प्राप्त हो। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा सात, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा क्रीम कलर। मकर राशि की बात करते हैं, कैप्रिकॉन की बात करते हैं। आज के दिन गंभीरता से कार्यों को करेंगे तो ही आपको उसका कुछ फ़ायदा या उसका कुछ लाभ जो है वो प्राप्त होगा। यानी कि हाफ हार्टेडली अगर कोई भी काम करेंगे तो उसकी उतनी सफलता आपको जो है वो हाथ नहीं लगेगी। तो फोकस से, धैर्य के साथ पेशेंटली कोई भी कार्य करेंगे तो उसमें सफलता आपको मिल सकती है। आज के साथ आज के दिन आपको स्पेसिफिकली अपने फादर से काफ़ी अच्छा लाभ जो है वो प्राप्त हो सकता है। आपकी लाइफ में जो भी फादरली फिगर है वो आपके लिए आज के दिन कोई अच्छा लाभ जो है वो दे सकते हैं। कुछ सपोर्ट उनकी तरफ से आपको विशेष रूप से मिलती हुई नजर आती है। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा आठ, शुभ रंग की बात करें तो वो रहने वाला है ब्लू कलर यानी कि नीला रंग। कुंभ राशि की बात करते हैं, क्वेरीज की बात करते हैं। मन में आज के दिन अनावश्यक उलझने जो हैं वो बढ़ती हुई नजर आ रही हैं।
जिम्मेदारियों को अगर आप अच्छे से आप उसे फॉलो थ्रू करेंगे तो उससे आपके संबंधों में भी गहराई आएगी, मजबूती आएगी, क्योंकि अगर हाफ हार्टेडली कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी करेंगे आप फुलफिल तो उसका आपको एक तरीके से उसका बोझ महसूस होगा, जिसकी वजह से आपके रिश्तों में तनाव बढ़ेगा। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी को सिर्फ एक बोझ ना समझें, अच्छे से उनको आप फॉलो थ्रू करने का प्रयास कीजिए, अपनी फैमिली के सपोर्ट के साथ करने का प्रयास कीजिए ताकि रिश्तों में भी मिठास बनी रहे। आज के दिन आपको न्यू अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं आपके फाइनेंसेस को बेहतर करने के लिए, अपनी प्रोफेशनल लाइफ को बेहतर करने के लिए, तो अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए आती हुई नजर आती है। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा चार, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा हरा रंग यानी कि ग्रीन कलर। आखिरी राशि की बात करते हैं, मीन राशि की बात करते हैं। स्वास्थ्य का आज के दिन थोड़ा सा खास ध्यान आपको रखने का प्रयास करना चाहिए। सडनली कहीं से आपको इनकम से रिलेटेड गेन्स जो हैं वो प्राप्त हो सकते हैं, यानी कि धन प्राप्ति के शुभ योग बन रहे हैं। अगर आप एक न्यू व्हीकल खरीदना चाह रहे थे या उससे संबंधित कोई भी प्लानिंग कर रहे थे तो उस लिहाज से आज का दिन काफ़ी शुभ नजर आता है। शुभ अंक की बात करें तो वो रहेगा नौ, शुभ रंग की बात करें तो वो रहेगा जामुनी यानी कि पर्पल कलर। इसी के साथ वीडियो की शुरुआत में आपने हम हमने आपको बताया था कि अगर कोई खास समस्या से आप बार बार डील करते हैं अपनी लाइफ में तो उसका क्या एक बेनिफिशियल रेमेडी है जो आपको करनी चाहिए, और स्पेसिफिकली अगर धन से संबंधित दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ता है, टाइमली लोग आपका पैसा वापसी नहीं करते हैं, बार बार आपका पैसा रुक जाता है, ऑब्स्टिकल्स आते हैं, आपके धन के लेन देन में बहुत ज़्यादा चुनौतियों का सामना आपको अगर करना पड़ता है तो ऐसे में कौन सी रेमेडी आपको करनी चाहिए। मंगलवार और शनिवार के दिन संध्या के समय आपको अपने शयन कक्ष में यानी कि अपने बेडरूम में, और अगर आपका खुद का पर्सनल ऑफिस है तो वहाँ पे आपको लोबान की धुनी जो है वो करनी चाहिए। अगर प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं तो आप ऑफिस में ये उपाय नहीं कर पाएंगे, तो अपने बेडरूम में आपको ट्यूसडे और सैटरडे को इस उपाय को ज़रूर करना चाहिए। फाइनेंशियल ऑब्स्टिकल्स और नेगेटिव एनर्जीज जो होती हैं इस रेमेडी से वो सभी प्रॉब्लम्स जो हैं वो ख़त्म होती हैं और दूर होती हैं। आशा करते हैं आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपके राशिफल के साथ कल फिर से हाजिर होंगे हम इसी चैनल पे। आशा करती हूँ आपका दिन शुभ रहे। नमस्कार, जय माता दी।